चाहे मंदिर हो या मस्जिद या गुर्दुआरा या गिर्जा हम करेंगे सब की बाद जी न्यूज की एक खास पेशकश हमारी आस्था में मेरापुर कस्बे के खतौली रोड पर अग्यात वाहन की चपेट में आकर एक 6 वर्षे बालक की मौत हो गई बाहन चालक अपना बाहन लेकर मौके से फरार हो गया गुश साइब परिजनों ने खतौली रोड जाम करने की कोशिश की तो पुलिस ने परिजनों को समझा भुजा कर रोड खिलुआया मेरापुर खतौली मार्ग पर शुकलार को पांच बजे एक 6 वर्षे बालक आहिल पूत्र शोकिन निवासी भूर खतौली रोड शड़क पार कर रहा था उस दोरान तेजगती से आ रही एक कार ने बालक को टकर मार थी ठकर लगते ही बालक सड़क पर गिर गया और कार का पईया उसके उपर से घुजर गया कार चालक लापरवाही रतेजगती से कार चला रहा था जिसका रड़ बालक उसकी चपेट में आ गया और लौल लोहान होकर सड़क पर गिर गया गहल बालक की मौके पर ही मरत्य हो गई दुरगटना की सुचना पाकर उसके परीजन भी मौके पर पहुँच गए और जम कर हंगामा किया तता कतोली रोड जाम कर दिया मौके पर पहुँची मा भी बालक की हाला देकर बेहोश हो गई जिसे मौके पर मौझूद लोगों ने चिकसक के पास बर्दी कराया उदर कार चालक दुरगटना कर मौके से फरार हो गया सुचना पाकर पुलिस भी मौके पर पहुँची तता परिजनों को समझाब जाकर रोड खोलने की मांकी काफी देर चली गहमा गहमी के बाद परिजनों ने थाना द्यक्ष संदोश कुमारत्यागी के आश्वाशन पर रोड को खोल दिया खतोली रोड पर रहने वाले लोगों का कहना है कि हाईवे नया बन जाने के करन लोग लापरवाई तेज गति से बहां चला रहे हैं जिसकारन आए दिन कोई न कोई हाथसा होता रहता है बस्ती के लोगों ने हाईवे पर डिवाइडर भी लगवाने की मांकी बिल रिपोर्ट अब क्या सायता चाहते हो अपनी अब यहाँ से भी पकड़ों कहीं से भी पकड़ों और उसा पकड़का बारा हाथ में तो हम उसा मारेंगे मारेंगे क्या पोलिस ने कोई आजवाशन दिया भी अब पुलिस ने कोच ने पुना जाएगा पुलिस के यहाँ पर मेरा बच्चा गया उनले गेता है वाप है पाले गेता है अरे गरीब आदमी इसको थोड़ी से हेल्प हो जावें